नमस्कार आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों आए जानते हैं सपने में हनमान जी को देखना कैसा होता है संकट मूचन बजरंग बली ही एक मात्र ऐसे भगवान है जो शिरुवात से लेकर अभी कल्यूग में भी हमारे बीच वास करते हैं आज भी जो सच्चे तपस्वी हैं उन्हें हनमान जी के साक्षाद दर्शन होते हैं ऐसी कई घटनाएं सामने आई हैं जिनसे बजरंग बली की मौजूदगी साफ जाहिर होती है हनमान जी स्वैम अश्ट सिद्धी और नौनिधी के दाता हैं और कल्यूग में सबसे ज़ादा पुझे जाने वाले देवता हैं सपने में हनमान जी का दिखाई देना 23 शुब होता है यह कल्यान कारी उत्थान प्रद और सभी तरह के सुख देने वाला होता है यह स्वपन आने के बाद आप समझें कि आपका अच्छा वक्त आने वाला है आपके सारे संकट और विपताईं अपने आप ही दूर हो जाएंगी जिस बेवैक्ति को हनमान जी दिखाई देते हैं उसे अपने कारे छेत्र में सफलता मिलती है साथ ही उसके शक्त्रू का सर्वनाश होता है यह स्वपन हर तरह से शिब होता है इसके लाव यह भी जरूरी है कि सपने में बजरन बली आपको किसा वस्था में और क्या करते हुए दिखाई दिखाई दिखना यानि दर्शन होना तो बहुत ही शिब होता है लेकिन अगर को पर आपको हनमान जी का बड़ा रूप सवप्ण में दिखाई देता है तो यहाँ भी शुब होता है और आप पर किसे संकट के आने से पहले ही दूर हो जाने का सुचक होता है इसके लावा हनमान जी का विग्राल रूप देखना सभी विपत्तियों के खत्म होने का संकेत होता है जिसमें व्यक्ति को इस तरह हनमान जी के दरशन होते हैं उन पर उनकी विशेश क्रपा होती है सपने में हनमान जी सोते हुए यानि लेटे हुए दिखाई दे तो यह आपकी उम्र के बढ़ने का सुचक होता है ऐसा सवपन देखने पर व्यक्ति का स्वास्ते भी हनमान जी का फोटो यानि तस्वीर या मुर्ति दोनों में ही वहाँ शांत और आनंद में लिन होते हैं मुर्ति या तस्वीर को सपने में देखना वहते ही शुब शकुन होता है इसके लावा अगर आपने कोई मनुकामना कर रही थी तो वहाँ जल्द ही पूरी हो जाएगी इसके लावा सपने में हनमान जी की तूटी मुर्ति दिखाई देना अशुब शकुन होता है ऐसा सपने देखने पर आने वाले समय में जरूर ही कुछ अशुब होता है इससे बचने के लिए हनमान जी के तरशन के लिए जरूर जाएं और वा नारियल वा धूप दीप यह सपन आपको शुब फल देता है और आपकी सभी समस्याओं का नाश करता है इसके लावा आत्मिक उन्नती होगी दान धर्म में आपकी रुची बढ़ेगी तिर्थे यात्रा होने का योग और परमात्मा में आस्था बढ़ेगी कुल मिलाकर यह बहुत ही कल्यान कारी सप प्रसात खाने के बदले रख लेते हैं या फेक देते हैं तो यह अशुब फल देती है इसके लावा कल्यूग में वैसे ही बजरंग बली बहुत पूझे जाते हैं मंगलवार और शनिवार के दिन हनमान मंदर में कई भाक्तों की भीड़े लगी रहती है चाहे सपने में प्रक्ति के हाथ में कोई अच्छा शुब काम होता है इसके लावा हर्मान जी का पूझन करते हुए दिखाई देना सौभाग की शाली होता है आने वाले वक्त में आपके हाथों से धार्मिक कार्य या कोई सा भी अच्छा काम हो सकता है इसके लावा बजरंग बली को चोला चड़ाना बहुते ही शुब होता है, अक्सर हमारी कोई मांगे हुई मनुकामना पूरी हो जाती है, तो चोला चड़ाने मंदिर जरुरू जाते हैं, ऐसा करने से बजरंग बली प्रसन्न होते हैं, चोला सपन में आना अच्छा शक्पून होता है, कई लोगों को खुद को चो मनुकामना का पूरा होना और नती प्राप्त करना और सफलता का सुचक होता है, इसके लावा यह स्वपन ऐसे में भी आ सकता है, जैसे कि अपने हनमान ची को चोला चुड़ाने का सोचा हो, लेकिन फिर आप भूल गये हूं और आपको वह बात याद भी नहीं रही हो, इस हरतरह से चुला चुड़ाने का सपना भी हरतरह से शिव होता है, यह अच्छे ही प्रिणाम देता है, इसके लावा हनमान ची को सपने में उड़ते हुए देखना कारे सिद्धी होने का सुचक होता है, अगर आपका कोई सा भी काम बड़े समय से रुका हुआ था, तो वह ज जल्द पूरा हो जाएगा, यह बहुत ही साकारात्मत सपन होता है, इसके लावा ऐसा सपने देखने पर वैक्ति में शक्ति का विकास होता है, रुके हुए कारी पूरे होते हैं और गप्त शक्त्रों भी नश्ट होते हैं, इसके लावा हनमान जी से बात करने का सपना यह भ वागती गहरी होती है और वहाँ परिशान रहते हैं तो ऐसे मैं अक्सर ऐसा स्वपन दिखाई देता है जिसमें हनमान जी से बात कर रहे हूं वैसे तो यह स्वपन शुब ही होता है लेकिन आने वाले समय में जीवन पर क्या बतलाव करेगा यह सिर्फ आप ही जान सकते हैं इ उस समय आप अपने जीवन में किसी बात को लेकर परिशान थे इस तरह से आप हनमान जी से बात करने का अर्थ पता लगा सकते हैं सपनों में जब कोई वैक्ति आकर कुछ कहे तो आज जो बात कहता है उसका सच होने के चांस जादा होते हैं इसलिए स्वपन विज्ञान में जब भी स्वपने में कोई देवता या कोई वैक्ति आगर ऐसे कुछ कहे या बात करे तो उस पर गौर करना चाहिए क्योंकि वह बात आपके लिए अच्छा बूरा असर कर सकती है दोस्तों उम्मिद करते हैं आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी अगर आपको कुछ बातों पर संदय है या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेट बॉक्स में अपने मन का विचार जरूर लिखें धन्यवाद